हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आप सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। Wish you a very very happy new year. आपका ये आने वाला साल बहुत सारी खुशियाँ लेके आए आपके जीवन में। और सर्दियों का सीज़न है तो gajarkahalwa तो बनता है। तो आज मैंने आप सबके लिए स्पेशल स्टेप बाय स्टेप gajarkahalwa बनाया है। आप इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि gajarkahalwa कैसे बनाया जाता है।
सबसे पहले टपरवेयर पीलर की हेल्प से हमने इनको सबको पील कर लिया है और ये बहुत हैंडी है और इससे वेस्टेज बहुत कम होती है इस पीलर से। उसके बाद हमने gajar को आगे पीछे से कॉर्नर काट के इसको अच्छे से धो लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे वंडर शेफ़ का फूड प्रोसेसर लिया है और उससे अच्छे से हमने बहुत इसको ग्रेट कर लिया है। इसमें बहुत अच्छे से ग्रेट हो जाता है। और अब हमने यहाँ पे ये मेरे पास एक छोटा सा मशीन आप इसको बोल सकते हैं, बहुत अच्छा टूल है जिससे काजू और बादाम बहुत अच्छे से पतले पतले शेप में कट हो जाते हैं। अगर हम हाथ से करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। ये देखिए कितना अच्छे से इसमें काजू बादाम पतले पतले लंबे लंबे चॉप हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने देसी घी लिया है और यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून देसी घी घी लिया है। उसमें हमने जो काजू बादाम अभी ग्रेट किए थे वो मैंने सारे डाल लिए हैं। और काजू बादाम को हम हल्का सा थोड़ा सा इसको तीस सेकंड तक भूनेंगे कि ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए, बहुत ज़्यादा काले इनको नहीं करने हैं। उसके बाद हम इसको अच्छे से चम्मच चला देंगे इसमें और जैसे ही ये देखिए इसका कलर थोड़ा गोल्डन होने लगा है, हम इसमें gajar डाल देंगे जो धुली हुई है। और उसके बाद gajar को भी अच्छे से पूरी gajar को डाल के हम इसको मिक्स कर लेंगे। और ये जितना भी हम लोगों ने इसमें घी डाला है वो सारा का सारा अच्छे से स्पून की हेल्प से इसको मिला लेंगे। हमें स्पून की हेल्प से अच्छे से इसको मिक्स करना है। इसमें नीचे जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो सारे के सारे इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं और ये जो घी है ये इसमें gajar में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। अब यहाँ पे अमूल की फ्रेश क्रीम ले ली है और हम इसमें डाल देंगे। ये मैं क्रीम की हेल्प से इसलिए बना रही हूँ, इसमें हमें खोया की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इससे भुन भुन के बहुत ही अच्छा हलवा तैयार होता है जैसा कि मार्केट में बनाया जाता है। इसको अच्छे से मलाई को इसमें या क्रीम को मिक्स कर लीजिए। आपके पास अगर घर की फ्रेश मलाई हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो दूध से भी यूज़ कर सकते हैं, पर आप एक बार क्रीम ज़रूर यूज़ करके देखें, इससे हलवा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। उसके बाद हम इसको ढक देंगे और इसको लगभग हम लोग तीस से चालीस मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। और ये देखिए मैंने खोल के देखा तो इसमें थोड़ा सा पानी था जो मैंने अभी आपको दिखाया। तो अभी हम इसको खोल के धीरे धीरे धीमी आंच पे पकाते रहेंगे जब तक कि ये पानी थोड़ा ज़्यादा एब्जॉर्ब ना हो जाए। उसके बाद देखिए अब इसमें पानी नहीं बचा है, जिसमें 10 मिनट हमें इसको खोल के भूनते हुए हो गए हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे शुगर। शुगर मैंने यहाँ पे 1 कप ले लिया है और आप इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि शुगर भी थोड़ा पानी छोड़ती है, तो आप ध्यान रखें जब पानी पूरा जल जाए उसके बाद ही हमें इसमें शुगर ऐड करनी है। और शुगर डालने के बाद gajar नहीं गलती, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि gajar गल जाए। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाला है फ्लेवर के लिए, अगर आपके पास हो तो आप डाल दीजिए, अदरवाइज़ ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। इससे थोड़ा सा फ्लेवर भी एनहेंस होके आता है और ये खोए मावे का भी काम करता है। आप चाहे तो खोया मावा भी डाल सक मावा भी डाल सकती है। उसके बाद यहाँ पे हमने डाल दिया है डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बारूदा। ये भी पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसको ज़रूर ऐड करिए। ये मैंने आधा कप डाला है। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए ये 5 मिनट तक हम इसको पकाएंगे ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पे हमारा कितना बेहतरीन gajarkahalwa बनकर रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं सर्विंग की तरफ और ये हम अब प्लेटिंग कर रहे हैं। हमने इसमें gajarkahalwa निकाल लिया है। ऊपर से आप गार्निशिंग के लिए इसमें जो काजू बादाम हमने, अ, चॉप किए थे आप उनसे इसको डेकोरेट कर सकते हैं, सर्व कर सकते हैं अच्छे से। और सर्दी का मौसम है तो आप इस gajar के हलवे का ज़रूर मज़ा लीजिए। नया साल है, खुशियों का है, तो सबके साथ बनाइए, बांटिए, खाइए और अपने एक्सपीरियंस मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video. Bye bye.